कि लिए गाउने लोग है नो कि अटल पनी आया इंड प्रख्ट्स नहीं है फुशी नहीं है द्रुब्ब नहीं ए जब तर माही नहीं है और को नहीं है आप तो अनलाइन है और यह वाद की समय तीन चार लोग नहीं है पहली क्लास में आते क्या अच्छा बायो में क्या कोवेलेंट और मॉलेकुलर हाइड्राइट के बारें बात करते हैं तो नहीं पर दो है किसी सीट पेंसे आटेक होगे देड़ो कोई नहीं में डाउनलोड कर लेता है कितने पेज के नोट्स हो गया अभी तक है इतना तो नहीं पड़ाया था है नीग होगे अभी तक हुआ इस चार प्राइड्राइट के बारें बात करते हैं तो जैसे हमने जब हमने उसकी बारें बात की थी कि से फर इग्जांपल आयनिक हैड्राइड या उनका दूसरा नाम क्या बताया था मैंने बताया था नहीं बताया था से लाइन हैड्राइड प्राइड यह सारे हाइड्राइड यह साथ बेरिलियम और मैंगेशियम नहीं दिया होगा तो लिख लेना यह चीज यह भी तो आपके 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 जन्रली आपके जन्री जो अब मां अभी यह कि क्लीक फिय surprise मैंने यह और इसके निन सब्सक्राइड होते हैं इसमें को सब्सक्राइड ₹ कोवेलेंट के पाद करते कोवेलेंट क्लासिफाइब कर सब्सक्रों जैसे के बी एक्सक्री प्री ऑगया विस्टी क्या है आपका श्ग् gobierno partnerships संदो Switch कुछ एक इस तरीके के फाइन संदू क्यों नियुद्विंधश क्यों सकता आया दौतिन यह करती है तो इनकी प्रेप्रेशन कैं यह ऐन्हीं दिविए क्या हुआ है कि पर जादर आने की जो तनी बाकिया पढ़ेंगे प्रेस्ट में कि उसके बाद थर्ड वाला जो आता है वो भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है मेटलिक या इन नॉन इस्टार के मेट्री के इंट्रेस्टिशियल है यह पहले पढ़ा चुका हूं तो इंट्रेस्टिशियल हलाइड यह जो होते हैं आपके इनका क्या होता है इनकी जो सबसे खास बात होती है कि यह जो नॉर्मल आपका जो कॉम्बिनेशन ऑफ मेटल के जो रूल्स होते हैं जैसे वैलेंसी स्वापिंग और उसको फॉलो नहीं करते हैं इंट्रेस्टिशियल जो वर्ड होता है इंट्रेस्टिशियल कंपाउंड वह कंपाउंड होते हैं जो नॉर्मल रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं जैसे नॉर्मल आपको बनाना होगा या तो वह होगा या तो वह क्या होगा या तो वह क्या होगा या तो वह क्या होगा या अगर आपको इंट्रेस्टीशन होगा तो कुछ भी हो सकता है या या एफी जिरो पॉइंट नाइन टू ओ टू पॉइंट ट्री कुछ भी बना सकते हैं मतलब मैं जरूनी की एक्जिस्टिक करता हूं मैं जिस पता रहा हूं कि यह दीज पानी के उपपर पानी के बारे में बहुत कुछ बता चुके पानी के लिए पानी के लिए पानी के लिए कि क्या वता सकते हैं है क्या पानी और यह पानी और तो शिंपल सी चीज है कि आपको पहले भी पड़के नाइंट में कि एड़े से फोर्स और पोहे से फोर्स जो होते हैं कि पानी के खुद के मॉलिक्ल्स की बीच का फूर्स अच्छा होता है और उसका वाटर जो जो बच्पन का अगर ज्याधा डीटेल जाना है वह होता है आपका नौन कि झोन εδώ है channel in और झो आपका पांई होता है वह क्या होता आपका पूलर और नॉन पूलर ऐसे भी निमिक्स होंगे इस तरीके से आप बात कर सकते हैं ठीक है देंस्टी बनस्टी बताई दीती पानी की रियक्शन्स मैंने बता दिया था आपको इसका इस्ट्रक्चर ऑफ आइस देखते जाओ इसमें कुछ भी ऐसा हो जो आपको ना सम अबन आया बता दो मुझे एक्सेप्ट हाइड्रेट फॉर्मेशन वह मैं पढ़ाओ अभी अधि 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 इसमें जो बुक में दिया वो तो क्लियर ने सब कुछ पुछ आससर ज्यादा नहीं होगा एक्सप्ट हाइड्रेट में भी इस तो वाटर के बारे में थोड़ी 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 चीदे यहां पढ़ लेथे तो वाटर जो होता है पहले तो आपको पहले भी पढ़ा है कि वाटर क्यों कि और है ने को क्सिक्ट कर शकता है ओर यह पी पानी को क्या करता है कि यह आपका क्यालु आपकाई यह अपका एक क्या नाम है जोलने किया सब्स्क्राइप ग्ंद में पहले तो यह इसका नाम क्या होता है इस टाइप के होते है जो लेते जी बाइस अत्या नाम की योरिप्रांट्स बेस को पया क्याते है तो यह चीम होती है और उसके सेकेंट गार्व क्या यहीं वेस्थ फानी के प्रॉप्रपंटीज के पढ़ रहे हैं पहला क्याता है आसेट बेस्थ सेकेंड कया आपका रेडोंग्स तो रेडॉक्स में क्या होगा आपको पुद्ट से पुदभा दिया था मैंने जब वो आज न ऑक्सिदाइज एगैंट करता है तो कैसे वह और जब रिडूस होता है पानि तो कैसे भी पिशिव क्लास मैं रिएक्शिन लिखा रहिती है मैं दिखाए था याद रहेगा पैसे क क्या होगा आपको याद होने चाहिए भगना ऑक्सिदाइजिंगए एंटर पानी तो क्या होता है टू एच्टु ओ प्लस सूलेक्राट्र और यहां पे क्या आएगा आपका एच्टू फ्लस ओएच माइनस ऑगास यह ना चाहिए हूं है यहां पर यह क्या होगा पानी खुद हो रहा है पानी फूरसे पानी हो रहा है कुंद को दिए का हिए प्रत्रा सभी चाहिंस को ही फिर Arbeits सब्सक्राइब करता है तो यह आपको ध्यान रखना है बाकि आपके लिए और ज्यादा नहीं है तो बस इतना आपको ध्यान रखना है कि उसके थर्ड पॉइंट डालो रियक्शन विद्धा ओक्साइड यह भी पढ़ाया हुआ मैंने इसके इतने डिकेल नहीं बता दें ताकि आगे से चैप्टर फोड़ी एजी हो जाएंगे रियक्शन विद्ध ओक्साइड तो अगर इसकी पानी की डियक्शन मेटालिक ओक्स के साथ होन 20 की मिलता है रहा राणी की रियक्शन मेटल जाट डियक्शाइड की साथ है मिलता है कि मेटल चॉक्साइड के साथ हम पानी धालीका लॡ़्यक्षाइड की र banana कि क्या मिलेगा आपको कर ले willen मैं बैलेंस में लिख रहा ठीक है बैलेंस में नहीं लिख रहा हूं कि इतना आ सबस्क्राइब कर सकता होसống पर यह के साहथ रिय्क्षन होगे दो आपको क्या मिलेगा डेस मिलेगा कि देल कि छेface और जो नॉनमेटल ऑक्साइड के साथ इसकी रियक्शन होगी तब क्या मिलेगा आपको आज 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 इस बिलना है चलो को इस डिफरेंट वाले करते हैं इसमें क्या मिलेगा बताना और इसमें क्या मिलेगा बताएं कौन से असेट्स मिलेंगे कौन साथ क्या नाइटरिक कौन साल फार्मूला बताओ और यहां पर क्या मिलेगा इस एक नाइक क्या मिलेगा अ पर नहीं रहो यह भी पढ़ाया हुआ है मैंने आपको इसलिए करते रहना यह दो important इसलिए होते हैं कि मैंने क्या बटाता अगर आप किसी एक acid से पानी निकाल लेते हैं तो आपको क्या मिलता है उसका corresponding N-Hydride मिलता है तो लोग गलती यह करते हैं लोग सोथे हैं अच्छे नो थी का आप पानी निकाल लेते हैं तो आपको जो मिलता है वो N-2O-5 मिलता है मत्तब यह दो मॉलेक्वल मिलके पानी निकालता है ऐसे S3 PO4 का N-Hydride क्या होता P2O5 होता है N-O2 कि कि अगर हम बात करेंगे तो N-O2 आपका सिंपल यह एंहाइड्राइड नहीं होगा एक्षिक है उसके बारे में आपको आपको आलग चलके बट अभी आपको यह याद रखने है तो यह चीज है इसमों और क्या होता सकते हैं चलो अब आते हैं नेक्स्ट पूशन जो पहले थोड़ा बहुत आपने पढ़ा हुआ है अधर गारशाम करेंगे सब्सक्राइड अगर आइनिक हाइड्राइड के साथ हम रेक्षिन करते हैं आइनिक हाइड्राइट शोते मेटल के सब्सक्राइब आपको बताए अगर मालों मैं यह रिक्षन आपके लिए पूछता हूं या अभी के लिए पूछता हूं ने एच प्लस पानी यह सी एच्टू प्लस पानी क्या बनेगा क्यों बनेगा एनिवेच क्योंकि एच माइनिस क्या है आपका बेस है मैंने बताया था और यह क्या करेगा बेस एक एच प्लस निकाल लेगा यहां से तो यहां पर क्या बन जाएगा बचा हुआ इससे दो एच निकाल लेंगे और यहां पर क्या बन जाएगा बैलेंस कर देना इस तरीके से आपके बन जाएगे वह बेस होता है तो एक्सप्लस आपका निकाल लेता है सिम्पल है ठीक है अब जो एक आगले रिएक्शन पढ़ने जा रहे हैं यह अभी के लिए पाइड कि देशन विद कारवाइड कि अधिक शुल क्लास ऑफ कंपाउंड होते हैं जैस आमने पिछली बार पड़ाता ना मोटी उसके पड़ाता ना कारवाइड क्या होते हैं इसके और यहां पर यहां पर एक्स लिख दो कुछ भी हो सकता है यहां की नेगेटिव चार्ड होता है उसे क्या बोलते हैं जैसे कि इसके बहुत सारे एक्जामपल हो सकते हैं ओर लिए शेज दो कि एसे करके कुछ वह सकता है एक्जामपल दिया है अधर कारबाइब्स होते हैं जैसे इसके जो फेमस एक्जामपल है उसके और प्रेले कर लेते हैं जैसे कि आपका जो सबसे ऐग्जामपल है इसके लिए कार्बाइड है कि एल 4C3 तो यहां पर क्या होता है आपका यह जो सी कार्बाइड है यह आपका ऐसे होता है इसमें क्या होता है तो हम इसको ऐसे बोलते हैं कि यह सी 3 पानी डालतो तो कारबाइड क्या है आपके आपके क्या निकाल लेंगे नेगेटिव के पास पॉस्टिव जाएगा पॉस्टिव के पास नेगेटिव जाएगा तो यहां पर आजाता है यहां पर मीठेन बन जाते हैं तो यह सबसे इसके पहले यह लिखा जुआ है यहां पर कार्बाइट का मीठेन भी साथ लिख लेना इसको पैलेंस कर लेना अपने अपने जाप से अगला जो एक्जाम्पल है वो है क्याल्सियम कार्बाइट प्लस एच टू ओ तो यहां पर जो कार्बाइड होता है समझना यह तो मैंने कराया था इसमें कौन सा कार्बाइड होता है कि कर के आपर सीटू कौन सा होता है चा यहुल्स होता है और सीटू भी स्था होता ठिक है तो सी तूटू-इछ तो अगें यहां पर क्या क्या हो जाएगा और यहां पर क्या जाएगा आपका सीटू है यहां पर यहां पर जो रियक्शन हो रहे हैं वह ऐसी टिलीन है कि इस तरीके से होता है आपको कि ऐसे हम कुछ भी बना सकते हैं मतलब मैंने क्याल सें बढ़ा दिया आपको यहां पर एमजी सीटू बना के दे सकता है आपको ठीक है अगर और अच्छा जाना है तो आपको इसके देख और होता है आपको बिरिलियम यह थोड़ा डिफरेंट होता है इसके तो यहां पर क्या होता है आपका बी तूप्लस एस एंसी फूर माइनस होता है तो अगे आपको यह आइधेंटिफाइब करना कौन साथ है यहां पर जब है कौन सी गैस बनेगी जान पर चिंपल साह से जानेगी है है or है करना बता है दो थो पूर थे सब्सक्रेस्टि मज़नेगी या ऐसे लास्ट एक और है बस Mg2C3 Mg2C3 ठीक है तो यहां पर क्या होता है आपका Mg2 प्लैस होता है and C3 4- होता है ठीक है तो यहां पर जो बनता है जब पानी के साथ इसके रियक्शन करते हैं यह थोड़ा तीन आपको देहान रहते हैं मैंने आपको प्लैस होता है तो यह होता है तो यहां पर क्या होता है च्छी प्लीघ कर्फ देपल बन यहां पर प्रपलीन मंदी यह कि अग्या वने आगे डालों कृस्टलाइन वॉटर कि अग्रिस्टलाइन वॉटर तो मैंने तीनों ताइप आपको बता दिया तो तो तू कौन सी टाइप के ने और आगे ढलू नेक्स्ट जो है क्रिस्टलाइन वॉटर टिक यह इंपॉर्टन देशु दॉप रिस्कार्ट नेच्स पॉइंट नेक्स्ट्पॉइंट अज्टलाइन वॉटर दिस अइं यह लॉए ना मभी पर्णिक दो कि पूर आपको भी जो तेस्के तो नर्मन नीच कि दानो है आप क्रिस्टलाइन वाटर कि सब को पता है जिन्दगी फेत क्रिस्टलाइन क्रिस्टलाइन वाटर क्या होता है कि जो। वाटर के यह स्लैस करके डाले ना हाइड्रोजन बॉन्डेट वाटर के इसका नाम पता है सब को है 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 हिंदी में बोलते नीला को तो यहां पर क्या होता है यहां पर आपके पास फाइब वाटर जहां हो किस्ट्लाइन वाटर आप ऐसे बोल देते हैं ठीक है बट जब इसका रियल में स्क्रॉक्चर देखोगे तो यह ऐसा कुछ दिखता है इस एक्जांपल बता रहा हूं है आपको रटना नहीं अभी देर देर ओर टाइम याद हो जाएगा मतलब समझा रहा हूं आपको कि हाइड्रोजन बॉन्डेज बॉन्डेज वाटर का मतलब क्या होता है आपको याद हो अगर बोरेक्स का भी फॉर्मुला कुछ ऐसे ही था जब हमने इसको बोरेक्स को लिखा था तो इसमें 8S2O साइथ बाहर रहे गेते और 2S2O अंदर आ गेते तो यहां पर क्या होता है आपका बाहर है और जो 4S2O है वो क्या है अंदर है अब जो 4S2O होते वह एक्ट्वल में कॉर्डिनेटेड होते हैं मतलब को रटना नहीं है समझा रहा हूं मैं मतलब कि ताकि ओवर्णा टाइम आपको समझ मा आ जाए ठीक है यह आपका हो गया एसो 4.2O तो आउट आप फाइव वाटर जो मॉलिक्ल थे नीला थोता में यह अब लोवेट्राल में उसमें से कितने वाटर आपके हड्रेंड मॉंडेड अब हो सकते है का पता किए वाट की चार तो आपके अबसेक न सकते हैं कि हाओ मनी वाटर सार्फ और कोडिनेटेटेट और कोडिनेटेड इन्दा कॉडिनेटेशन बॉन और कितने आपके हाइद्र यही कि करने के लिए पॉर्ट यह क्या हुआ है यह कोडिनेशन में चलेगा अगर यह क्या है तो है पॉर्टे कर सकते हैं तो कितने वाटर हाईड्रेडरिन बाइटरेड माण कर सकते कि यूए सफों डॉटट पाइव एस्टु हो में लिख लेना यह ए इस कॉंसेट लियर है कि और गता किया रहा है कि निनी आया क्या क्या रहा है यहां पर आपको मिला है तो यह कह रहा है कि मानलों दूत्रे साइड से कोई कुछ और चीज आती जो वाटरा वेल्बल होंगे फॉर्द है तो जो फोर हाइड्रोजन है वो अंदर चले गए इस फेयर में तो यह क्या करेगा सब्सक्राइब करेगा इस तरीके से आप यहां पर देख सकते हैं ऐसे ही अगर आप से ऐसे यह होता है एप यह सब्सक्राइब अभी जस्ट मैं एक्जाम्पल बता रहे होती है तो सेवन एस्टू है तो इसमें सेवन के सेवन में क्या होता है च्छै क्या होते हैं आपके यहां पर बहुत अच्छा होता है पढ़ने में मतलब मर्या आएगा आपको सम्थिंग लाइक केमिकल बांडिंग होता है उससे भी बैटर होता है कह सकते हो तो यहां पर अगर आपको इस्ट्रॉक्श्य पता तो इसमें से कितने आपको लगता है है थाट्रोजन इसमें पानी होता है और सुल्फेट होता है इस्पेसली जिंग, आयरन और कॉपर के टॉल्ब ठास्केत होते हैं तो acknowledging पता लिए और क्या क्थे मिरित कट्षेन करेंक है क्या मुलने से नहीं ही हाथ को हिदी में क्या बोलते है काथ को अधि को मुला मुलाय हम पानी पर अगर को हिंदी हाद सब्सक्राइब को पता चल रहा है कि हाड मतलब क्या होगा सब्सक्राइब कर देखा होगा आपने जाकिर खान का स्टेंडफ आइगा सभी नहीं देखा है कि जो भी हाड होता है तो पॉइंट यहां पे सब्सक्राइब कर रहा है कि आपको जल्दी प्रिखल जाएं मतलब कि उसमें क्या होता है वह जल्दी क्रिक रिक्शन देता है इसे फार एक्जामपल अगर मांनों कि दो लोग है यहां पर आते हैं आपको फ्रॉट वगेरा नहीं देगा जाग नहीं देगा और इसमें क्या होता अगर आप आप पीरेड ऑस ताइम यूज करते रहेंगे तो अगर आपने देखिए उसमें टैपके ओपर के टाइप का बन जाता है यहां का पानी खराब हो उसमें टैपके होते के की बोलते ना से लेयर टाइपके बन जाते ही कुछ उसकी देखा आपने कभी हां नहीं देखा होगा तो आपने देखा बाकी लोगों सबाते हैं अच्छे नोड़ा का हाड़ वाटर है यहाओ पर भी बैटर एक सब्सक्रापके पर ना समस्राइल चाहिएज सब्सक्राइभ सब्सक्राइब करने जहीं सब्सक्राइब मैं मुझे आपने के लिएग पाने दूचले निर्टे सुर्च सिद मेद्गे क्रें अच्छी अब लुग मूगों सास्वजिवे कार्बोनेट का सॉल्ट है तो फैर कोई बात नहीं है तो पॉइंट यह हमें पीना नहीं है फिल्टाइड वाटर पीना ठीके गलती से एक्सपरिमेंट मत करने लग जाना कर वे आरो अगेना लगा कि ठीक है तो एक पानी आता है पता नहीं बतला उस दिन ऐसी धिरम्बन था क फैन का बढ़ देता तो हम पानी लेका आता है और पता नहीं हाफ ब्लैक ओडर हूं और पता नहीं क्या है उसमें पहले लिकांस मुझे लगा कि कुस्तों टेस्ट होगा बतलब दिल्कुल भी टेस्ट नहीं था क्यासा है वो पानी तो वह पानी पी सकते है आप है कि अगे ब्लैक भी डैक तार एक वाइट भी था बट उसकी जो बॉटल थी उस सुराही जैसी ती अगर आपने देखता हूं अगे लेट्स कम बैक दो पॉइंट वापस आते हैं अगर कहीं इसके एफेक्ट मिलेंगे साइड इफेक्ट मिलेंगे बता दूंगा ठीक है और नेक्स लास में बता जूंगा है क्या हां बाइवालों बताना क्या फरक पुरता है हाड़ वाटर पीने ऐसे आप जोगी हाड वाटर क्या करता है आपको आपके जिंदगी के रहने के में फोड़ा साथ कर देता है ज्यादा चीजे करना पड़ेगा ज्यादा इजी वगएरा यूज करना पड़ेगा ठीक है वाशिंग मसीन जल्दी खराब हो जाएगी तो बरबाद हो जाएंगे चीजेंगे तो तो थो के सब्सक्राइब कर सकते सब्सक्ति कर सकते हैं जिसले रिमोफ कर सकते उसको बोलते टैंप्रेल हाडनेस This export a regenerate exemptajcie जोति आप दिया होगा हुआ मैं बतादे तो डेखी है आपуса olun लगा हाद वोटर फॉंस इसकंप्रेसिपुटेट विद दशो यहाप सकते आपको क्या होता है इसे नहाते बर कपड़ा दो ज़ुत हैं इसका जब आप मेटल जो होते हैं उसमें कैलिम के साल्ट होते हैं अब आप सुझेंगी सर्क्रमियम भी हो सकता है लेकिन होते हैं वह पिर जहरीला पानी बहुते हैं अगर कैलसिम और यहां पर भी इंडस्ट्रील एडिया है वहां का पानी अगर आप चेक करेंगे जहां पर अप्र लेदर बगएर और पेश्चे नहीं होते हैं तो मतलब हाद वाटर इस नाइस वाटर फॉर्टर फॉर्ट यह कह सकता तो यह जरीला पानी होता है देखा होगा आपने अगर जह हों कि हाड़ वाटर इस नौट दा वर्स तिंग इन दा वर्ट नाव कमिंग टू दा पॉइंट टेंप्रेरी हाड्नेस होती वह क्याल्सियम और मैंगनेश्यम के बाइकार्बोनेट या हाइड्रोजिन कार्बोनेट की वज़े से होती है तो इसको कैसे कैसे दूर कर सकते है इसको कि पानी पढ़ यहां पर निकल जाएगा और आपको मैंगनेश्यम और कैल्सियम क्या मिलेंगे आपको तो जब उसे वालों के पानी तो नीचे को कुछ मिलता है क्या उपर वाली तो हां नीचे वाइट नीचे प्रेसिप्टेट होता है वह बेसिकली यही है आप देख सकते आप क्या होता है कि इसको क्या बाइक कार्बोनेट या मैगनेशियम के रियक्ट कर देते हैं तो यहां पर क्या होता है जो भी हाड्नेस होती है वह अगेन प्रेसिप्टेट आउट के निकल जाती है कि इसके बाद जो आते हैं पर्मानेंट यह इंपॉर्टेंट है यह इंपॉर्टेंट इसके उपर दो बार आता है क्या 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 निकल रहा है क्या है क्या है क्या है क्या है कौन से मैथट है क्या क्या आपको सीधे से चार आप्शन देंगे क्योंकि जातर कोशिण हादनेस और सफनेस से आते हैं तो आप से पूछेंगे विच आप दे मैथट कैन बी यूजट फॉर्ट रिमोल ऑफ दा पर्मानेंट हादनेस अफ दे वाटर और टेंप्रेरी हादनेस अफ दो वाटर ठीके पहला कोशन यह बनेगा दूसरा फॉर सपूस्ट क्लार्क मेथे प्रेसिविडेट क्लार्क मेथे और रियक्तेंट्स चार उप्षन ने दियो उसमें से आपको चूज करना होगा तो सिंपल कोशन आते हैं इसलिए स्कोरिंग बहुत जादा होती है लेकिन है अपको रटना पड़ेगा अच्छल में आपको दर्श समझ में आएगा बायो व वह अभी आपको पता चलेगा इसमें आपको और ज्यादा हो जाएगा तो अगर अगर किसी के पास टाइम हो तो 11 में साजातर इन और अर्गनिक कवर कर लो रटने वाला एक्स पोसिन क्योंकि फिर आपको एक्सपरिमेंट वाला पॉर्शन भी पढ़ना पड़ेगा क्वाल होता है क्योंकि आपको ट्वल्फ में क्वालिटिव एक्सपरिमेंट का काम करना होगा और भी बहुत सारे काम होगे तो 12 में नहीं होता है मतलब उतने ज्यादा आप नहीं खीच पाएंगे अच्छे से और आप आप यह सोत रहे हों कि पहले ही अच्छा स्कोर कर लेंगे कि कि दूसरे आपको रुखना पड़े ताकि आपके तीन मेने पुरा एडवांस के लिए थोड़ा बहुत पढ़ने के लिए होगा और आप इसा प्लान पर रहे हैं तो प्लान यहीं रखें कि पहले वाले अच्छा स्कूर कर सकते हैं तो सेकंड में अपने आप अच्छा हो ज करते हैं ना कमिंग्ट पर्मानेंट हर देस्ट के वारें बात करते हैं तो पर्मानेंट हर्णने जैसा के लिखा है आपको का सुझा कर्षियूराइड और सब्सक्वेड के वाज़े से होती है इसको ह능भी तरहां However शोड़ा दिखिल नहीं करते हैं इसको दूर करने के निचे नियमने लिख कर हो न हुआ है पहला ऑप जब इसको एड़ करते तो यहां पर ट्वाइस प्लस एने फॉर पी शेक्स है ओटीन और यह सब कहानी है तो इसमें होता क्या है क्यालगन के उपर जाज तर कोश्चिन आए नहीं है लेकिन यहीं वाला को पसंद है ऐसे कोश्चिन था ना क्यालगन जो है एक्षय है एक्ष्यल में स्ट्राक्च्र होता है कि एवेजैंस एक्ष्यल में में करते हैं यह तो उस्के कार्बोनेट के साथ तो उसमें क्या होता है हyes new तो क्याल्सियम है यह वाले आपके यहां पर अंदर वाला कि यहां पर तरिकंब्स हो जाएगा फिश्थ हो जाएगा रिए अपके जो होगा वह चार चार सोडियम सब्सिचिटेज दो सोडियम आपके सब्सिचूट नहीं होते हैं और यह चीज आपको धिहां रखने हैं दूसरा की बन सकता है कि कैसे केलगन में कितने पाई bond होते हैं, कितने sigma bond होते हैं, लिको ये करके लाना आपको, ठीके, how many sigma and pi bond are there in the calgon, how many pi and sigma bond are there in the calgon, कि अगे बड़े इस तरीके से आपको देखते हैं, इसको समझ में आजागा, नहीं भी आता है, तो मुझसे पूछ लेना, ठीके, simple structure होता है, ज्यादा को सिपकती ही होगी, इस्ट्रक्चिर समझते में, next method है, आपका आयान एक्षीन मेथेड, तो आयान एक्षीन मेथेड मेथ होता है, इसको लाइट में या पर्मिटरिक मेथेड मेथेड है, इसको लाइट मेथेड करने के लिए, यह का जनरल फॉर्मुला जिसको हम simplify करने के लिए, ऐसे लिख ज़ेए हैं, आपके किताब में दिया है, यह आपकी यह दिए तो यह दिए सिंप्लिफैट मतलब एक तरी के से इंपिरिकल फ़र्मुला है यह दिए तहए तो यहां पर प्विसको पर्मुटेट उसको पर्मुटेट या जो लाइट बोलते इसका जब मैठल के के लिए बागी पूछे गाने को इंपॉर्टन नहीं इतना कि के मालो क्याल्सियम तूप्लस के साथ इसकी रियक्षिन कराते हो तो देखो यह आपने कि इस तरही के से इसके रियक्षिन हो जाती है तो आपको समझ में नहीं लिख लो तो ज्यादा क्लियर रहेगा इस जस समझने के लिए कह रहूं मैं लेख सेब्सक्राइब आपको क्या था हाटनेस थी तो आपने क्याल्सियम को कि से एक्षेंज कर दिया सोडियम से क्या निकल गया बहर और क्याल्सियम और मैंगनेशियम ही निकालना है आपको तो वही तो सब्सक्राइब कर रहें से ना हार्डनेस का था क्या रिमोल आफ क्याल्सियम और मैंगनेशियम बाकिस सल्फेट और अगेरा फ्लॉराइट अगेरा तो कैसे भी निकल जाएंगे तुर आपको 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 साथ है आपको सिंथेटिक रेजिन मेत रेजिन विसक्लि एक टाइप ओंपाउंड बढ़े और यानिक इसके एक एक जंपल बता रहे हूं बाट अंडर अन्डेस्टेंटेंटेशन के लिए ठीक रटना नहीं है आपको हम दो रेजिन क्या होते हैं बेसिकली दो तरीकी के रेजिन होते हैं एक एक पर चांपल समझा देखेते हैं तो यह तरीकिछ आयन एक्शेंज तरह ही वर्ग करते हैं जिसे इसमें आयन का एक शेंज हुआ था सोडियम के जिगा पर क्या आगया था कलसेम आ गया था तो देखो क्या होता है मलो रेजिंग नो एक और गनेक कंपाउंड तो मैं बना रहा हूं गंदा सा होगा तो डैट इस नॉटा करेक्ट रेप्रेजेंटेशन अगें ठीक रेजिंग क्या होते हैं जैसे कि एक आपको याद नहीं करना है ठीक है यह तो यह क्या है बहुत बड़े से कुछ कम-पाउंड होते हैं से मतलब बहुत एक क्मप्लेक्स कंपाउंड होते हैं तो हम क्या करतें यहां पर जैसे है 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 टो मिह यह अपना ठीक होग तो तो इसको thirds कि साथ रहे तकर यहां पर हम लिए यह थिन फिल्वेश मैं प्लस यहां पे होगा है क्या होगा जब इसकु प्रियक कराने के लिए लाओ गए कुछ वालो क्याल्सीम अफ़ेट था तो यहां निकल जाएका बाहर एने निकल जाएगा और यहां हम पर पर क्यालिसियम यहां इस तरीके से आपका इसको आपके इंप्ण यह तरीका और भूहतो Здरहा दाने उन्पक्राइड सर दाने ना देज हैं इसे इंपकुछ आदा फिनकहेट के नर्मलन से क्रणी इजय च्शेल के परिंग ओपिने पृ पूमिपेड यह सब इंपॉर्टेंट है इसने मतलब कुछ आपको एक्स्टाउडरी नहीं पढ़ना है उसके आजाते हैं हाइड्रोजन पर उपर लास्टी जाएगे फिर कतम हो जाएगा हाँ उसको एन उस से रिएक करा दिया ना मैंने रियाक करा कि जो बना यह होगा है नेट्स साहसे आपको अब आपको एट्स यह दू बारें बाते हैं एट्ञेण परॉकसइड इस में थोड़ा सा एक्स्टा पर नहुगा आपको ठीक है आपको पढ़नी है लिए पहले को सौडियम परॉकसाइड फॉर्म सोडियम परॉकसाइड तो सोडियम परॉकसाइड में क्या करते है लेते हैं जिसकी एक्स्टूएस ओफोर के साथ रिएक्शन गते हैं तो सिंपल सी चीज है अच्ट्ट यहाँ पे क्या होता है आपका किने टू एसो फोर प्लस एच्टू प्लस अच्छा जो एक्स्टू ओटू आप है जो एक्स्टू ओटू हो था जन दली वह बहुत ही हाई तो हमारा टेंपरेचर बहुत जादा हई नहीं होना छ ubiqu होता है इस पर लोग क्यों रखते हैं क्योंकि जो आपका पर आकसाइट प्रेहला था नेक्स आते हैं अब बेरियम प्रॉक्साइड में आपकी बुक में दिया हुआ है ना एक दिखाने दिखाने रख्या लिए अब बढ़ने के लिए तो बेरियम प्रॉक्साइड के स्ट्वे सोफोर से रियक्शन करा दी इन्होंने आपको बेरियम सल्पेट मिल जाता है और पानी मिल जाता है ठीक है पूछने के जो तनी वाश्रों पूछने के लिए कि आगला लिखें थार्ट लेकों सेकंड वाला लिखना मैंकेट नमबर तू रीट सौंद एंस यार्टी और नमबर आते हैं पूछने वाले यहां पूछन सम्झाने वाला नहीं है इंपॉर्टेंट है इसके जो प्रिपरेशन है इसलिए लग्सा परहारा है क्यों ध्यान ने ना ठीक है तो जो बी यह वोटू होता है जो आपने पहले वाला सेकंड मेठेड में पढ़ा है एक एसको हम लेते हैं इसक का बेरियम फॉस्पेड बन जाता है अब देखो आपको रटनी की जोतनी है समझो अगर आपको सेकंड वाला आता है रिएक्शन सेकंड वाली रिएक्शन जो आपके बुक में दिया है तो इस डिफरेंट फॉम थार्ड वर सेकंड वन देको रटन से मैं बैलेंसिंग की बा रिएक्शन कराये और वहां पर क्या मुलता पर विडिल चूट बनाता तो यहां पर वाफिक सकता था तो और यहां पर टॉरेंट बन जाता घ् confusion서 तो पानी काल दिया आपको रटने की जोत्मी है हर सरोगा ठीक है बैलनसिंग हो सकता डिफिकल्ट हो जाए अधर वाइस सिंपल सेम चीजिए पिसले वाले में सलफेट के साथ रेक्षिन किया तो सलफेट बन गया तो यहां पर फास्ट बन गया और एस्ट बन गया तो आपको जहान क्या रखना है साइड प्रूडक्ट के उपर इता ध्यान नहीं नहीं मैं पहले आज बतातों लिख लो कहीं पर जब दो तीन चीजों का ध्यान देना आपको ठीक है जिसको पर कुश्चन आते हैं आप उठाके लिख से पहला क्या रेक्षिन में कोई गैस बन रही है यह कोई स्पेश्चिली कलर्ड कंपाउंड है तो ऐसा कुछ कलर्ड है और अगर आपको देख के लग रहा है कि आप एक नजर में रियक्शन को बैलेंस नहीं कर सकते हैं तो उसकी बैलेंसिंग आपको देखने होगी अगर आपको लग रहा है इस्पेश्चिली उसकी बैलेंसिंग आपको देखने करेंगे अगर इजी तो कर सकते हैं तो क्या बन रहा है प्रेसिबिटेट यह जैसे होता उसकी जो होती है यह जैसे घ्क रॉस्पेश्चिजी इस्मेल होती है तो यह सब आपको ओर दाइम पढ़ना है अभी नहीं पढ़ना सारा इस गहां और वे जैसे जो चीज़ पड़ रहे हो तो रियक्शन में एस टू बन रहा वो तो ध्यान देना यह सीज कीकर रहा है एस टू परफ्रेशन कर रहे हैं किल लिए Dunky कि अगे लिगो इंडस्ट्रिल प्रेपरेशन इन्डस्ट्रिरल प्रेपरेशन इन्डस्ट्रिल प्रेपरेशन लेको पैला पॉयंट अर्वाज़ा बन्द कर लुगवेटा क läuft कर दो उक्र धुकर देरीक्ट अ्टोड व्सकूड है अट बर्मर्डडेव beleza अटिध मैं स्ट्थ ऊनवेड एनॴ मि करिकाइड कर अटो нını अटरू इस अटो अट्रू अटो आटू बर्टाल tussen ऊट्ड इस अट्रू इस अटू अट्यक्रड सवफ 50 इस अट्य ऑसक्ट आरू ident का एस्टू एसोफ प्र टेखो जब एक्स्तू एसोफ टो आया एप एक है और एक है सब्सू प्रक्रत होता नहीं है अब हम्मालत थिक है इसेम चीज्स तिक होता है तो क्या होता है हमेशा पिछली क्लास ने रेडक्शन होता है उसकता है इन दूनों से कौनसा रीडियूस हो सकता है है अचला सका रेडक्शन हो जाएगा कि दो एच प्लस ले लेते हैं है एच टू मिल जाएगा ए नोड पे क्या होता है और आप सिंदेशन स यहां यह बनाता है यह बनता है पहले इसका नाम क्या होता था याद है कि दो नाम होता है या पराकसिडाइस अल्फूरिक आसे ठीक है इसमें पाणी डालते हो आपको मिलता है एक स्टू एसो फाइव प्लस एक स्टू एसो फॉर्ट इक इसका नाम मैंने बताया क्या होता है मार्शल्स आसिड इसका नाम होता है करोज आसे इसका तो याद होगा है आपको इसमें परोक्साइड लिंकें दोती थी यह वी यह आपके और हम जो फस कैनल दा पांटें हो सब्सक्राइब टो सब्सक्राइब करें अब यू प्रेश्टाइब नाम बताना तो पॉझे पानी डाल के आपके बना सकते हैं क्योप स्थीस तू प्रे यह िवीज तरिकेस आपको बन्हें कि अब देखो कि अगर मतलब मेरा मन होता मैं एच्टू एजो फोर की दिखा पर देखो मैं बतानों कैसे बनाएंगे आपको कोश्चिन बनाएंगे हो किसी और चीज से देखना कर तो भी गता बनाना हुआ सो अब समझो कोश्चिनव आपने यह पड़ लिया अगे वह आप से कोशन कहेंगे कि कि इसकी इलेक्ट्रॉडिस टरके कर कि कौन सा प्रोड़क्ट मिलता है मैं अगर मैं कूई इसकी इलेक्ट्रलीटा कि कौन सा एक तो एनेज फोर प्लस हो गया है एक तो एनेज फोर हो गया और एक क्या हो गया है एसके दूर्व आपको क्या प्रोड़क्ट मिलेगा कि अभी तो किया एस्टू और जब इसका रेड़क्शन करोगे तो आपको क्या मिलेगा कि देखो अगर एने फॉर प्लस का रेड़क्शन करोगे तो आपको क्या मिलेगा कि बताएए कि इसने फॉर प्लस को भी तोड़ सकते हो ना अमोनिया प्लस एक्स प्लस में तरीक उतना डीटेल मनी जाएंगे बड़ कोई बार अभी तो इतना क्लियर है कि अगर इसको देदे तब भी सेस्टू टू आंसर दे दो क्या ठीक है नेक्स लिखो नेक्स लिखा और उसको बार में पढ़ेंगे अभी नहीं पढ़ेंगे अम इस टॉपिक को बट्टेंट है ये बे बाई आट्वाटो उक्सिडेशन ओफ बाइनेक्स्त मतलब मेथड है ऐटो ऑक्सिदेशन ओट तू इथाइल टू इथाइल एसे लिखना तू इथाइल एंठा कुईनॉल तू इथाइल एंठा कुईनॉल यह भी ऑर्गेनिक के साथ से इंपॉर्टेंड नहीं है तू इथाइल एंठा कुई एक्स्ट्रा क्योंकि ताकि आप जब दिवारार पढ़ोगे तो सब कुछ आपको कई जगा मिल जाएंगे चीज़े तो डिफिकल्ट नहीं होगा रटना तो इसको बाद हो पढ़ेंगे लिगए इंदा ओर्गेनिक पढ़ेंगे इसको इंदा ओर्गेनिक के वाष्टे ना प्रापर्टीज ना एडिंग प्रापर्टीज प्रापर्टीज आपको पढ़ लेनी होंगी है कि आपको यह तो मैंने पता ही चुका हूँ कि अस्तू उतू जो होता है अजन ऑक्सिडाइजिंग इजिन वगेरा काम करता है तो बाकि जितनी इसमेरी उतनी पढ़ लेना उस्यादा कई पढ़ेंगे ऐसे तो पढ़ाने के पूरी चैमेस्ट्री खतम हो दाएगी लिखा वो पर देना आप और इसका जो इस टोरेज है इस टोरेज वाला पॉर्शन थोड़ा इंपॉर्टेंट देख लेंगे कि ऑक सी जो एंसे आट में स्टोरीज दिया है तो सब्सक्राइब तो उसमें क्या होता है और यह फ्यूल जो टापिक हूं पोरेट एसे इक क्षु Chip बनता हाइड्रा जोन क्या होता हैbooks ह audi रcellion बोला रसी नहीं बोला मैं इस हमां रहे ले यह लो होता है वो प्राय है रहे टोर्स जान को बोलते हैं मैं लिख लें दो इध्रागों प्राइड रिट्रीन घरिक को था एक फ्यूल होता है बहुती अन्स्टेबल होता है प्रपोस किया था यह प्रेक चेह आप रुखना है यह पाड़ सक्षाटने आगे है तो साथ बढ़े से टेस्ट है ना किया रिवाइस कर लाइए कि अब अब कि अब दो पुछ सब कुछ को पढ़ा रिया है हाँ जो बायो वाले वो पीछे से सुरू करना कि मस्ट्री कि अब बसे थाये है वार दिसनेंक है ना कि अब इसे होती है